हलो दोस्तों नमस्कार आज मैं आपको ऐसी पांच कॉमन सेंस पजल बताने वाली हों कि जिनके जवाब आप धूनते ही रह जाओंगे तो देखते हैं वैं कि आप उनमें से कितनी पजल हल कर पाते हों तो चलिए शुरू करते हैं पजल नमबर वन एक बार रितिक रात के समय कार से जा रहा था और जाते जाते वह बहुत दूर निकल जाता है और वो रास्ता भटक जाता है और ऐसे समय रितिक के पास कुछ भी पैसे नहीं थे वह बहुती भूका प्यासा था रास्ते से जाते जाते उसे तीन दर्वाजे दिखाए देते हैं पहले दर्वाजे के पीछे पीने के लिए बहुत सारा पानी था दूसरे दर्वाजे के पीछे बहुत सारा खाना रखा हुआ था और तीसरे दर्वाजे के पीछे बहुत सार सोना रखा हुआ था दोस्तों अब आप हमें बताईए कि रिती को इन सब में से कौन सा दर्वाजा सबसे पहले खोलना चाहिए तो भाई जरा अच्छे से सोचिए और अपना जवाब कमेड कीजिए तो चलिए दोस्तों इसका जवाब देखते हैं अरे यार इसका जवाब तो बहुत ही सिंपल था रिती को सबसे पहले तो भाई कार का दर्वाजा ही खोलना पड़ेंगा न क्यूंकि वो तो कार के अंदर बैठा है न अगर उसको तीन में से कोई भी दर्वाजा खोलना है तो उसे सबसे पहले कार का दर्वाजा ही खोलना पड़ेंगा न दोस्तों वैसे आपने क्या जवाब सोचा था तो वहाँ हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा फजल नमबर टू दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर दो सरकल आए हैं एक ग्लू वाला और एक रेड वाला तो भाई इन दोनों भी सरकल को जरध्यान से देखिए क्योंकि यहाँ पर आपकी आँखों की टेस्ट होने वाली है तो क्या आप इन दोनों भी सरकल को ध्यान से देख कर बता सकते हो क्या इन दोनों सरकल में से कौन सा सरकल बढ़ा है तो चलिए आपका समय शुरू होता है अब तो दोस्तों पता चला कि आपको किन में से कौन सा सरकल बढ़ा है नहीं पता तो चलिए इसका जवाब देखते हैं आपने इस पिच्चर को ध्यान से देखा होंगा तो आपको पता चलेंगा कि इन दोनों में से ये रेड़ वाला सरकल वह सबसे बढ़ा है बस आपको इस पिच्चर को ध्यान से देखने की जरूरत थी पज़र नमबर 3 दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर दो पिच्चर आई है जो दिखने में तो सेम लग रही है लेकिन भाई ऐसा नहीं है इन दोनों पिच्चर में कुछ डिफरंस छिपे हुए है तो अब आप इन दोनों पिच्चर को जर ध्यान से देखिए और अब हमें बताईए कि इस पिच्चर में कुछ कितने डिफरंस छिपे हुए है तो भाई जरा ढूंडो ढूंडो तो दोस्तों दिखाए दिए क्या आपको कि इस पिच्चर में कुल कितने डिफरंस है नहीं दिखाए दिए तो चलिए हम आपको दिखा देते हैं इस पिच्चर में कुल तीन डिफरंस थे जो इस प्रकार है दिखाई दिये न पज़र नमबर फोर दोस्तों आपके सामने स्क्रीन पर एक पिच्चर आई है तो आपको पताना है कि यह किस लड़की का नाम है तो भई दोस्तों पिच्चर को जरध्यान से देखिए कहीं यह आपकी सबसे अच्छी दोस्त का नाम तो नहीं तो चलिए आपका समय शुरू होता है अब तो दोस्तों पता चला क्या आपको यह किस लड़की का नाम है नहीं पता अरे यार यह तो आपकी सबसे अच्छी दोस्त रोजा का नाम है देखिये भई सबसे पहले इमोजी रो रही है और बाद में लड़की जा रही है तो दोनों मिला कर हो गया ना रोजा दोस्तों यहाँ नाम किस किस ने सही गेस किया था तो वहाँ हमें कमेंड करके जरूर बताईएगा